नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Gyan The Knowledge में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, भगवान शिव ने देवी पार्वती को समय-समय पर कई ज्ञान की बातें बताई हैं, जिनमें मनुष्य के सामाजिक जीवन से लेकर पारिवारिक और वैवाहिक जीवन की बातें शामिल हैं। भगवान शिव ने देवी पार्वती को पांच ऐसी बातें बताई थीं जो हर मनुष्य के लिए उपयोगी हैं, जिन्हें जानकर उनका पालन हर किसी को करना चाहिए। कौन सी हैं वो पांच बातें, आइए जानते हैं। नंबर एक, क्या है सबसे बड़ा धर्म और क्या है सबसे बड़ा पाप? देवी पार्वती के पूछने पर भगवान शिव ने उन्हें मनुष्य जीवन का सबसे बड़ा धर्म और अधर्म मानी जाने वाली बात के बारे में बताया। भगवान नास्ति सत्यात परो नानरितात पातकम परम, अर्थात मनुष्य के लिए सबसे बड़ा धर्म है सत्य बोलना या सत्य का साथ देना, और सबसे बड़ा अधर्म है असत्य बोलना या उसका साथ देना। इसलिए हर किसी को अपने मन, अपनी बातें और अपने कामों से हमेशा उन्हीं को शामिल करना चाहिए जिनमें सच्चाई हो, क्योंकि इससे बड़ा कोई धर्म है नहीं। असत्य कहना या किसी भी तरह के झूठ का साथ देना मनुष्य की बर्बादी का कारण बन सकता है। नंबर दो, काम करने के साथ इस एक और बात को याद रखें। मनुष्य को अपने हर काम का साक्षी यानी गवाह खुद ही बनना चाहिए, चाहे फिर वह अच्छा काम करे या बुरा। उसे कभी भी ये सोचना नहीं चाहिए कि उसके कामों को, उसके कर्मों को कोई नहीं देख रहा है। कई लोगों के मन में गलत काम करते समय यही भाव मन में होता है कि उन्हें कोई नहीं देख रहा, और इसी वजह से वह बिना किसी डर के पाप कर्म करते जाते हैं। लेकिन सच्चाई कुछ और ही होती है। मनुष्य अपने सभी कर्मों का साक्षी खुद ही होता है। अगर मनुष्य हमेशा ये एक भाव मन में रखेगा तो वह कोई भी पाप कर्म करने से खुद ही खुद को रोक रोक लेगा। नंबर तीन, कभी ना करें ये तीन काम करने की इच्छा। मनसा कर्मणा वाचा ना काड़क्षेत पातकम। आगे भगवान शिव कहते हैं कि किसी भी मनुष्य को मन, वाणी और कर्मों से पाप करने की इच्छा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि मनुष्य जैसा काम करता है उसे वैसा पड़ता है। यदि मनुष्य को अपने मन में ऐसी कोई बात यानी मनुष्य को अपने मन में ऐसी कोई बात नहीं आने देना चाहिए जो धर्म ग्रंथों के अनुसार पाप मानी जाए। न अपने मुंह से कोई ऐसी बात निकालनी चाहिए और ना ही ऐसा कोई काम करना चाहिए जिससे दूसरों को कोई परेशानी या दुख पहुंचे। पाप, पाप कर्म करने से मनुष्य को न सिर्फ जीवित होते हुए उसके परिणाम भोगने पड़ते हैं, बल्कि मरने के बाद नरक में भी यातनाएं झेलनी पड़ती हैं। नंबर चार, सफल होने के लिए ध्यान रखें ये एक बात। दोस्तों, संसार में हर मनुष्य को किसी न किसी मनुष्य, वस्तु या परिस्थिति से आसक्ति यानी लगाव होता ही है। लगाव और मोह का ऐसा जाल होता है जिससे छूट पाना बहुत ही मुश्किल होता है। इससे छुटकारा पाए बिना मनुष्य की सफलता मुमकिन नहीं होती। इसलिए भगवान शिव ने इससे बचने का एक उपाय बताया है। भगवान शिव कहते हैं कि मनुष्य को जिस भी व्यक्ति या परिस्थिति से लगाव हो रहा हो, जो कि उसकी सफलता में रुकावट बन रही हो, मनुष्य को उसमें दोष ढूंढना शुरू कर देना चाहिए। सोचना चाहिए कि ये कुछ पल का लगाव हमारी सफलता का बाधक बन रहा है। ऐसा करने से धीरे धीरे मनुष्य लगाव और मोह के जाल से छूट जाएगा और अपने सभी कामों में सफलता पाने लगेगा। नंबर पाँच, ये एक बात समझ लेंगे तो नहीं करना पड़ेगा दुखों का सामना। भगवान शिव मनुष्यों को एक चेतावनी देते हुए कहते हैं कि मनुष्य की तृष्णा यानी इच्छाओं से बड़ा कोई दुख नहीं होता और इन्हें छोड़ देने से बड़ा कोई सुख नहीं है। मनुष्य का अपने मन पर वश नहीं होता। हर किसी के मन में कई अनावश्यक इच्छाएं होती हैं और यही इच्छाएं मनुष्य के दुखों का कारण बनती हैं। ज़रूरी है कि मनुष्य अपनी आवश्यकताओं और इच्छाओं में अंतर समझे। ज़रूरी है कि मनुष्य अपनी आवश्यकताओं और इच्छाओं में अंतर समझे, इस फर्क को समझे और फिर अनावश्यक इच्छाओं का त्याग करके शांत मन से अपने जीवन को बिताए। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी विशेष जानकारी। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों व परिवारजनों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।